Everyone, welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है who wants to marry you, कौन आपसे शादी करने में इंटरेस्टेड है। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. Pile number one को आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने जोडिक साइन से चूज कर सकते हैं। उसी तरीके से पाइल नंबर टू है, आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने जोडिक साइन से चूज कर सकते हैं। पाइल नंबर वन, अगर आपने इस इमेज को चूज किया या फिर आपका जोडिक साइन इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं कौन जो है वो आपसे शादी करने में इंटरेस्टेड है। एस ऑफ कप्स, शुरुआत बहुत अच्छी हुई है। नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ कॉइन्स, अभी मैं आपको जोडिक साइन बताती हूँ। नेक्स्ट आ रहा है पेज ऑफ सॉर्ड्स, नेक्स्ट आ रहा है द डेविल और नेक्स्ट आ रहा है टेन ऑफ कप्स। कुछ और कार्ड्स देख लेते हैं। नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ वॉन्ड्स, नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ कप्स, नेक्स्ट है फोर ऑफ वॉन्ड्स, नेक्स्ट है नाइट ऑफ कप्स, ओके, और नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास हाई प्रीस्टेस, ओके। तो यहाँ पे प्रोमिनेंटली मैं जोडिक साइन आपको पहले मैं बता देती हूँ। यहाँ पे cancer, pisces, scorpio की एनर्जी है, Capricorn एनर्जी है हैवी, और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे sagittarius और Aries की एनर्जी भी हैवी है और pisces एनर्जी है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे ऐसा फील हो रहा है कि कोई जो है, अगर आप किसी जॉब पे हो या वर्किंग प्लेस पे जाते हो तो वहाँ पर जो है कोई आप में इंटरेस्टेड है जो ऑपोजिट जेंडर है, और वो जो है आप पे नज़र रखते हैं। नज़र कोई गलत सेंस में नहीं, लेकिन आपकी हर तरीके की छोटे से बड़ी जो एक कह सकते हैं इच्छाएं हैं या आपकी पसंद नापसंद, आपका बिहेवियर, आपका जो, जो भी है, ठीक है, तो उस चीज़ को वो बहुत ज़्यादा ऑब्जर्व करते हैं। आपके सोशल मीडिया पे हैं ये, आपकी ज़्यादातर लाइक्स, अ, जो पोस्ट हैं या स्टोरीज़ हैं वो देखते हैं, लाइक करते हैं। आपको नेचर पसंद हो सकता है, आपको खुले बाल रखना पसंद हो सकता है, आपके खुले बाल जो है इन्हें बहुत ज़्यादा पसंद होंगे। तो कुछ इस तरीके की एनर्जी है। यहाँ पे मुझे ऐसा भी लग रहा है कि अगर ये प्रोफेसर हो सकते हैं, मतलब ये नहीं आप भी वहाँ पे जो है जॉब करते हो और ये भी जो है वो वहाँ पर जॉब करते हैं, तो कुछ इस तरीके की सिचुएशन है। ये पर्सन बहुत ज़्यादा आपको डीपली एडमायर करते हैं और फिजिकली सेंस में भी जो है वो आपको पसंद करते हैं और आपके लिए थॉट्स रखते हैं। वो काफ़ी लंबे समय से सोच रहे हैं कि आपको जो है वो अप्रोच करें या प्रपोज करें और अपने feelings को आपके सामने जो है कन्फेस करने की इच्छा रखते हैं। लेकिन शायद जो है यहाँ पे नाइट ऑफ वॉन्ड्स भी आया, नाइट ऑफ कप्स भी आया। लव ऑफर देना चाहते हैं, लेकिन पहले जो है वो अपने आप को इंश्योर करना चाहते हैं कि आप भी उनके लिए कुछ फील करते हो या नहीं। तो आपके बारे में जो है वो और लोगों से बातचीत करते हैं, जानना चाहते हैं कि आपके मन में किसके लिए किस तरीके की भावना है या किस तरीके से आप वो उनको देखते हो या नहीं देखते हो। तो कुछ इस तरीके की सिचुएशन है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे नाइन ऑफ कप्स आया है। नाइन ऑफ कप्स जो है विश फुलफिलमेंट को दिखाता है। उन्हें ऐसा लगता है कि आप उनके मैच हो।
चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, आपको जो है वो सेलिब्रेट करते हुए देखना दोस्तों से या जो भी आपके दोस्त हैं, आपके कोलीग्स हैं, उनके साथ जो है हँसते हुए देखना तो जो है वो उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आता है और वो आपके ऊपर पूरी तरीके से नज़र रखते हैं। तो यहाँ पे यही चीज़ है कि आपके ये सीनियर हो सकते हैं, बॉस हो सकते हैं या आपके कोलीग हो सकते हैं ज़्यादातर केसेस में। और कुछ जो लोग हैं वो जो हैं अगर स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में है तो भी जो है ये आपके सीनियर हो सकते हैं या किसी और डिपार्टमेंट के जो है सीनियर हो सकते हैं। तो कुछ इस तरीके की यहाँ पे सिचुएशन है कि ये किसी न किसी तरीके से आपके सीनियर हैं, आपसे बड़े हैं उम्र में भी और पोजीशन में भी। तो कुछ इस तरीके की सिचुएशन है और ये जो है आपके साथ एक फैमिली बॉन्डिंग क्रिएट करना चाहते हैं। आप में फिजिकली, इमोशनली, हर तरीके से स्पिरिचुअली एक इंटरेस्ट दिखाते हैं और रखते हैं कि आपके साथ वो एक फैमिली क्रिएट कर पाएँ, क्योंकि फोर ऑफ वॉन्ड्स भी आया है, नाइट ऑफ कप्स भी आया है, वो आपको लव प्रपोजल देना चाहते हैं और आपकी ज़िंदगी में बहुत तेज़ी से आना चाहते हैं, लेकिन अभी तक जो है उन्होंने अपने feelings को कन्फेस आपके सामने नहीं किया है। तो ऐसी सिचुएशन है यहाँ पर। चलिए देख लेते हैं कुछ और कार्ड्स। यहाँ पे आया एम्परर और जस्टिस। वही चीज़ है कि यहाँ पे आप तो या तो लीगल डिपार्टमेंट में हो, कोई जॉब की सिचुएशन है, जैसे मैंने कहा कि सीनियर हो सकते हैं, बॉस हो सकते हैं, तो ऐसी सिचुएशन है, आप उनके साथ काम करते हो, लोगों को नहीं बताया है उन्होंने और वो बताना भी नहीं चाहेंगे, लेकिन आपसे जो है वो ज़रूर बातचीत करना चाहते हैं और आपको अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है और उनके मन में feelings भी हैं कि वो डीपली आपसे जो है love करते हैं या आपके साथ जो है अपनी फैमिली को बढ़ते हुए देखना चाहते हैं। तो कुछ इस तरीके की सिचुएशन है। तो चलिए देख लेते हैं love कार्ड्स क्या कहते हैं। तो यहाँ पर जो है दोनों ही कार्ड्स में एक ऐसी चीज़ है कि आपकी फिजिकल ब्यूटी की तरफ और इनर ब्यूटी जो है वो उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद है और वो ऐसे देखते हैं कि आप एक प्योर इनोसेंट लोटस की तरीके से हो या फ्लावर की तरीके से हो जो वो ब्लूम होता है, तो वो जो है उसी तरीके की खुशी को महसूस करना चाहते हैं। आपको जब आप हँसते हो या जो भी आपका एक इनर चाइल्ड वाली सिचुएशन या साइड दिखती है तो वो बहुत ज़्यादा मुस्कुराते होंगे। नेक्स्ट है कि यहाँ पे ये इंसान जो है वो प्रेयर कर रहा है कि ईश्वर प्लीज़ किसी तरीके से जो है मुझे इस इंसान के साथ एक यूनियन में आने दो। तो कुछ इस तरीके की सिचुएशन है। चलिए देख लेते हैं love कार्ड्स क्या कहते हैं। पहला आ रहा है freedom, there is nothing stopping you, the path is clear if you want it to be. तो आपके रिलेशनशिप में जो है वो कोई भी बाधा नहीं आ रही है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है, जो आप चाहते हो जैसे चाहते हो उनको एक्सेप्ट करना चाहते हो वो भी है और नहीं एक्सेप्ट करना चाहते हो वो भी है। तो दोनों ही सिचुएशन यहाँ पर है। नेक्स्ट आ रहा है secret admirer, someone has deeper feelings for you than they are letting on. तो यहाँ पे सीक्रेट एडमायरर हैं ये आपके और आपको वो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो कुछ इस तरीके की सिचुएशन है कि आप एक दूसरे को पसंद करते हो और आपको पता चल जाएगा जैसे ही कि वो जो है feelings रखते हैं, किसी और के थ्रू पता चलेगा तो आपको भी ऐसा लगेगा कि ये जो है आपके लिए सूटेबल पार्टनर हैं। तो कुछ इस तरीके की सिचुएशन है यहाँ पे। तो चलिए देख लेते हैं कुछ।
ऑरेकल कार्ड्स देख लेते हैं और क्या आना चाहता है। तो पहला आ रहा है स्पेंड मोर टाइम आउटडोर्स, तो सिर्फ वर्क ही मत करो, एक दूसरे के साथ टाइम भी स्पेंड करने की कोशिश करो। नेक्स्ट आ रहा है फाइनेंशियल हेल्थ, तो फाइनेंशियल हेल्थ जो है वो आप दोनों की अच्छी है। नेक्स्ट आ रहा है career, आप लोग career के थ्रू ही मिल रहे हो जैसे मैंने पहले भी कहा, और सोलमेट हो। लास्ट में देख लेती हूँ डिवाइन मैस्कुलिन और डिवाइन फेमिनिन, तो ये जो है आपके spouse बनने के लायक भी हैं। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पे एक पैरट आया है, कम्युनिकेशन स्किल्स जो है आपको एक दूसरे से जो है बातचीत करनी है, हेजिटेट नहीं करना है। सिर्फ हेजिटेशन इस चीज़ की है कि वो सीनियर हो सकते हैं या आपके बॉस हो सकते हैं और आपने सोचा नहीं होगा कि कुछ इस तरीके की सिचुएशन होगी। और अगर जैसे मैंने पहले भी कहा था कि आप स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में हो तब भी जो है वो सीनियर वाली सिचुएशन है, तो उस चीज़ को ऐसे मत सोचो। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे म्यूजिकल चार्म आया है, तो आप दोनों का म्यूजिक टेस्ट सेम हो सकता है या कोई जो है वो कॉमन इंटरेस्ट हो सकता है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे फ्लावर आया है, तो फ्लावर जो है वो परफ्यूम देना या फ्लावर देना या ये जो है आपको फ्लावर देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं उनकी तरफ से कुछ लव सॉन्ग। तो पहला आ रहा है भागे रे मन, चमेली मूवी का है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे आफरीन आफरीन। नेक्स्ट है अब मुझे रात दिन तुम्हारा ही ख्याल है, तो कुछ इसी तरीके की सिचुएशन है यहाँ पर। और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए पहली पहली बार सिर्फ तुम मूवी का, तो इस तरीके के गाने जो है वो आपको डेडिकेट करना चाहते हैं, इसी तरीके की feelings वो आपके लिए रखते हैं। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Pile number two, अगर आपने इस इमेज को चूज किया या फिर आपका ज़ोडिएक साइन इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं कौन जो है वो आपसे शादी करने में इंटरेस्टेड है। कार्ड आ रहा है एम्प्रेस, शुरुआत बहुत अच्छी हुई है। नेक्स्ट आ रहा है किंग ऑफ वॉन्ड्स, ओके अभी मैं आपको ज़ोडिएक साइन बताती हूँ। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ वॉन्ड्स, नेक्स्ट है द एम्परर, तो यहाँ पे एम्परर और एम्प्रेस दोनों ही आए हैं। नेक्स्ट आ रहा है द म्यूजिशियन, ओके बहुत प्यारे कार्ड्स आए हैं। नेक्स्ट आ रहा है चेरियट, नेक्स्ट आ रहा है व्हील ऑफ फॉर्चून, नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ वॉन्ड्स, नेक्स्ट है द सन और नेक्स्ट है हमारे पास द डेविल। ओके, तो यहाँ पे जो ज़ोडिएक साइन है प्रोमिनेंट वो मैं पहले आपको बता देती हूँ। यहाँ पे Aries है, Leo है, sagittarius है, Taurus एनर्जी है, Gemini एनर्जी है, cancer एनर्जी है, Capricorn की एनर्जी है और Leo मैंने बोल दिया था, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे ज़्यादातर पॉसिबिलिटी लग रही है कि कुछ लोग जो हैं वो किसी पार्टनरशिप में हैं किसी के साथ, तो वहाँ पर जो है आप मैनिफेस्ट करना चाहते हो या ये इंसान जो है वो आपको marriage में कमिटमेंट देना चाहते हैं। तो अगर आप रिलेशनशिप में हो ऑलरेडी, आपको पता होगा अपनी सिचुएशन, तो आप उनके साथ शादी कर रहे हो। यहाँ पे love marriage जो है वो डन हो रही है, रोका हो रहा है, एंगेजमेंट हो रही है, बाकी चीज़ें हो रही हैं, ठीक है।
और अगर आप लोगों का ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, जो सिंगल लोग हैं उनको ऐसा लग रहा है कि यार हमारा कोई पार्टनर ही नहीं है और मैम ने बोल दिया कि हमारी तो शादी हो रही है, तो यहाँ पे मैं ये कह रही हूँ कि आप अपने ही मिरर सेल्फ को, अपने ही जैसा इंसान को जो है वो मैनिफेस्ट कर रहे हो। अपने जैसा इंसान मतलब जो सिमिलर होगा आपके वैल्यूज़ में, जैसी आपकी वैल्यूज़ हैं वैसी आपकी जो है उनकी वैल्यूज़ होंगी, जैसा आपका नेचर है ऑलमोस्ट जो है कुछ जो माइनर चीज़ें डिफरेंट हो सकती हैं, बट उसी तरीके के इंसान को आप अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट कर रहे हो। यहाँ पे cancer की एनर्जी आई है, चेरियट की एनर्जी आई है, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों का, जिस तरीके से अगर जैसे मान लीजिए इलेक्ट्रिसिटी है तो पॉजिटिव नेगेटिव जब मिलते हैं तभी जो है वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, बैटरीज की मैं बात कर रही हूँ, तो उसी तरीके से जो है आप दोनों में आप अच्छे तरीके से एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हो। तो यहाँ पे जो सिंगल लोग हैं उनके ऊपर कोई ना कोई क्रश रखता है या रखती है, उस तरीके की सिचुएशन हो सकती है, या फिर ये जो है आपके दोस्त भी हो सकते हैं। मैं सिंगल लोगों के लिए कह रही हूँ। और जो पार्टनरशिप में ऑलरेडी हैं तो आपकी जो है उनसे शादी यहाँ पर हो रही है और इसी साल जो है वो हो जाएगी प्रॉपरली। यहाँ पर ज़्यादातर जो है वो ये चीज़ चांसेस हैं कि आपकी शादी, अगर आप पार्टनरशिप में हो तो आपकी लास्ट एंडिंग तक जो है वो शादी हो जाएगी, या पूरी तरीके से जैसे मैंने कहा था कि रोका या इस तरीके की सिचुएशन हो जाएगी। तो यहाँ पे यही चीज़ है कि कौन आपसे शादी करना चाहता है, तो पार्टनरशिप में जो है वो आपके पार्टनर ही हैं, और अगर आप सिंगल हो तो आप अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट कर रहे हो इस तरीके के इंसान को। तो आप अपनी लाइफ को क्रिएट कर रहे हो, आप ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करना चाहते हो, क्योंकि थ्री ऑफ वॉन्ड्स भी आया है, मैजिशियन भी आया है। यहाँ पर आप अपनी ज़िंदगी में वो अचीव कर रहे हो जो आप चाहते हो। पैसा भी है, ऐसा नहीं है कि पैसा नहीं है, मैं ये नहीं कह रही हूँ पैसे का, जब भी मैं नाम कहती हूँ कि हमेशा मैंने कहा है कि ये नहीं कि आपको बेहद पैसा या बेशुमार पैसा मिल रहा है, लेकिन हाँ इतना ज़रूर मिल रहा है कि आप अपनी नॉर्मल लाइफ को अच्छी तरीके से लीड कर पाओ। उसी तरीके से जो है आप इस इंसान को जो आप लव अट्रैक्ट करना चाहते हो, पॉजिटिव और नेगेटिव साइड जो है आपकी, डार्कर साइड है, शेडो साइड है, उसको भी समझने के लिए कोई आपके पास आ रहा है या आ रही है। मुझे यहाँ पे ये भी सिचुएशन लग रही है कि कुछ लोग जो उनका ब्रेकअप हो चुका है, ठीक है, तो वो भी जो है कहीं ना कहीं उनके मन में है कि क्या मेरे साथ भी कभी कुछ अच्छा होगा, मैं इतना सब कुछ देखता हूँ या सुनता हूँ लेकिन मेरे साथ जो है कभी कुछ अच्छा होगा ही नहीं। तो यहाँ पे आपको भी जो है वही चीज़ हो रही है, क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्चून आया है यहाँ पे, आपकी डेस्टिनी में जो लिखा है और आप जिस तरीके से जा रहे हो उसी तरीके के इंसान को जो आप डिजर्व करते हो, क्योंकि आप पहले हर्ट हो चुके हो। मैं उनके लिए कह रही हूँ जो पहले हर्ट हो चुके हैं, उनके लिए मैं कह रही हूँ कि आप जो पहले हर्ट हो चुके हो उसी तरीके का पैटर्न जो है वो आपकी लाइफ में आगे नहीं बढ़ रहा है, वो जो है आप कट ऑफ कर रहे हो और अपनी लाइफ को फिर से एक नए पटरी पे या नए ट्रैक से या न्यू बिगनिंग जो है वो स्टार्ट करोगी। क्योंकि यहाँ पे डेविल आया है, Capricorn की एनर्जी है, सैटर्न है। सैटर्न जो है वो हमें बहुत सारे लाइफ लेसन को सिखाता है। एक तरीके से कहना चाहिए, एक जैसे कहा जाता है कि लाइफ ने रगड़ दिया है आपको, तो वो वाली सिचुएशन रही है आपके साथ जिनको हर्ट हुआ है, ठीक है, उनके लिए मैं कह रही हूँ। और आपको रगड़ा इसलिए गया है कि आप में कोई प्रॉब्लम है, ऐसा नहीं है। आपको इसलिए रगड़ा गया है क्योंकि आप अपनी लाइफ में जो डिजर्व करते हो आप उस इंसान को अपनी ज़िंदगी में लेकर आओ और उसके साथ एक अच्छी जो लाइफ स्टोरी है वो क्रिएट कर पाओ। और आप जिस तरीके की शादी चाहते हो या जिस तरीके की मैरिड लाइफ चाहते हो जिसमें प्रेम भाव हो, सुकून हो, शांति हो, कलह ना हो और एक दूसरे की सामंजस्य हो या कंपैटिबिलिटी हो, तो वो चीज़ जो है आप मैनिफेस्ट कर रहे हो। यहाँ पे तीनों लोगों के लिए जो है, जो मैरिड या पार्टनरशिप में उनके लिए भी आया है, जो हर्ट हुए हैं उनके लिए भी आया है और जो सिंगल है उनके लिए भी आया है। तो पूरी तरीके से ये जो reading है वो ऑलमोस्ट सभी के लिए एप्लीकेबल हो जाती है। लेकिन जो भी लोग इसे देख रहे हैं तो आपकी जो सिचुएशन रेजोनेट करे आप उसी को रखना और आप अपनी लाइफ में उससे जो है वो शादी कर रहे हो। और ये एनर्जी के थ्रू ये चीज़ें आ रही हैं, कोई फिजिकल सेंस में ये नहीं कि यही शक्ल का इंसान जो है वो आपसे शादी कर रहा है। ज़्यादातर लोगों को इंटरेस्ट होता है कि जो मैं सोच रहा हूँ उसी से मेरी शादी हो जाए। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि इसमें कोई प्रॉब्लम है, लेकिन जो आप डिज़र्व करते हो, जो आपके लिए सही है, वो चीज़ यहाँ पर हो रही है। क्योंकि आपको जो है वो काफ़ी ज़्यादा लेसन सीखने पड़े हैं और इस वजह से सीखने पड़े हैं क्योंकि आप अपनी वर्थ को पहचानो, आप अपनी एनर्जी जो है या अपनी वैल्यू किसी और से कंपैरिजन में जो है वो गिराओ नहीं। जो आप डिज़र्व करते हो, जो आप एक्चुअली में हो, आपको उसी तरीके का इंसान जो है मिल पा रहा है और आप उसी से जो है कंपैटिबल हो पाओगे। तो चलिए देख लेते हैं कुछ और कार्ड्स। तो यहाँ पे डेथ आया है, हम्म, scorpio एनर्जी है, हैवी scorpio एनर्जी है, तभी ऐसी एनर्जी आ रही थी। और सन भी आया है। तो डेथ के बाद जो है वो सन आ रहा है। एक जो है जैसे आ, कहा जाता है कि अंधेरे के बाद जो है वो उजाला आता है, तो वही सिचुएशन है। तो जो भी आपकी सिचुएशन आपसे रेजोनेट करी हो तो वही चीज़ यहाँ पे आ रही है। आपके लिए न्यू बिगनिंग है, आपके लिए न्यू चैप्टर है और आपकी लाइफ जो है वो अच्छी तरीके से लीड होगी। बस आपको फेथ रखना है अपने ऊपर और ईश्वर के ऊपर, और वो सारी चीज़ें जो है आपके लिए होती चली जाएंगी। तो चलिए देख लेते हैं लव कार्ड्स क्या कह रहे हैं। तो यहाँ पर जो है पीस दिख रही है, आपको शांति चाहिए, सुकून चाहिए, लड़ाई झगड़ा नहीं चाहिए, किसी को भी नहीं चाहिए होता। लेकिन लाइफ में कभी ना कभी कोई ना कोई ऐसे सर्कमस्टांसेस या कुछ ऐसी सिचुएशन या कुछ गलत लोग जो है वो आ जाते हैं जिसकी वजह से आपको बहुत प्रॉब्लम हुई है। लेकिन अब जो है वो आप अपनी लाइफ में शांति चाहते हो, नॉर्मल लाइफ जीना चाहते हो, खुशी चाहते हो, और वो चीज़ आपको यहाँ पर मिल रही है। तो चलिए देख लेते हैं लव कार्ड्स क्या कहते हैं।
The past is now behind you, release it, embrace it, new possibility, a new path is now available to you, follow it with faith. तो यहाँ पे जो है वो यही चीज़ आ रही है। और नेक्स्ट आ रहा है you may not always understand why certain thing happen, however there is always a higher purpose to the events in your life, through turmoil a blessing will soon be revealed. तो जितना भी आपने कुछ सहा है, जो मैंने कहा कि आपको रगड़ा गया है और बहुत अच्छे तरीके से रगड़ा गया है, जो हर्ट हुए हैं खासकर उन लोगों के लिए मैं कह रही हूँ, या सिंगल भी हो सकते हैं, तो वो जो है आपको समझ आ जाएगा कि आपको क्यों ये सब सीखना था, क्यों ये सब आपके साथ हुआ। इस वजह से हुआ क्योंकि आप एक चमकता हुआ सितारा हो, ठीक है। और ये सेंस जो है वो सिर्फ ये नहीं कि चमकता हुआ सितारा जब बोला जाता है तो लोग एक्टर सोच लेते हैं या ऐसा सोच लेते हैं, नहीं, जो भी आप काम कर रहे हो उसमें जो है आप कैपेबल हो, उसमें आपका नाम होगा, उसमें आपका काम बढ़ेगा, उसमें जो है आपको ख्याति मिलेगी। तो आप जो डिजर्व करते हो उसी तरीके के इंसान के साथ जो है आप रहोगे, ऐसे इंसान के साथ नहीं जो लोअर वाइब्रेशनल हो, जो घर से बाहर निकलने ना दे, आपको काम ना करने दे या कुछ और सिचुएशंस क्रिएट करे। टॉक्सिक लोगों को आप पीछे छोड़ के अपनी लाइफ क्रिएट कर रहे हो और वही जो एनर्जी में जो आ रहा है, जो जो डिजर्व करते हो आप, वो सब आपको यहाँ पर मिल रहा है और ईश्वर आपके लिए ये सब कुछ कर रहा है, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कुछ ऑरेकल कार्ड्स क्या आ रहा है आपके लिए। तो पहला आ रहा है ट्रस्ट, ईश्वर पे ट्रस्ट करो। आप बिल्कुल भी ट्रस्ट नहीं करते हो, मैं ये नहीं कहूँगी कि आंख बंद करके करो, धीरे धीरे आपकी एनर्जी जो है वो चेंज हो जाएगी। और यहाँ पे आपको नर्चरिंग मिलेगी, केयरिंग पर्सन मिलेगा, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो। तो आपको ये सोचने की ज़रूरत नहीं है कि आप जो है आप में इमोशंस है तो आप कुछ गलत कर रहे हो, आप इमोशंस वाले हो या इमोशनल हो तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जो इंसान आपकी कदर नहीं कर सकता उसको पीछे छोड़ने में ही भलाई है। नेक्स्ट आ रहा सोलमेट, आपके लिए सोलमेट आएगा। नेक्स्ट आ रहा लाइफ पर्पस, टैलेंट और एक और निकालना चाहती हूँ लव लेटर, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपको ये सब चीज़ें आप अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट कर रहे हो एनर्जी वाइज। तो वो जैसे क्वेश्चन था कि आपको कौन शादी करने में इंटरेस्टेड है, मैं फिजिकल सेंस में नहीं कह रही हूँ, एनर्जेटिकली कह रही हूँ कि तीनों मैंने सिचुएशन आपको बता दी है और समझा दी है। वो चीज़ ही जो है आपकी लाइफ में अपने आप आ रही है, आपको कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद ब खुद मैनिफेस्ट कर रहे हो और जैसी सिचुएशन है आपके साथ वैसा होता चला जाएगा। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चांस। यहाँ पे स्वान आया है, लॉयल पर्सन को आप अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट कर रहे हो। तो किसी ने अगर आपको चीट किया है, हाँ आया है, ये स्नेक आया है, तो चीट किया है तो आप समझ गए हो कि ये क्यों हुआ है, क्योंकि आप लॉयल पर्सन को डिजर्व करते हो, ऐसे इंसान को नहीं जो कल कभी इसके साथ है कल कुछ किसी और के साथ है, तो आप ऐसे इंसान को नहीं डिजर्व करते हो। नेक्स्ट आ रहे हैं गिफ्ट सरप्राइजेस है, इक्वल गिव एंड टेक रहेगा, love language अच्छी रहेगी और एक दूसरे को पसंद करोगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे डव आया है, फिर से वही शांति वाली सिचुएशन आई है, मन शांत रहेगा, सुकून रहेगा, कोई इनसिक्योर भावना नहीं है। नेक्स्ट आ रहा है स्नेक आया है, स्नेक जो है वो पास्ट एनर्जी को या पास्ट स्किन को जो है वो शेड कर देता है क्योंकि वो उसके लायक नहीं होता, वही चीज़ यहाँ पर हो रही है। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे कटर आया है, कटर से जो है आप जितनी भी नेगेटिव आपने चीज़ें देखी हैं, बिहेवियर देखा हो, जो भी कुछ देखा है, उसको आप कट ऑफ कर रहे हो और क्लीन स्लेट पे जो है अपनी लाइफ क्रिएट कर रहे हो और खुशी महसूस करोगे, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कुछ लव सॉन्ग आपके लिए आपके पर्सन किस तरीके से महसूस करेंगे। तो पहला आ रहा है जग घूमिया, सुल्तान मूवी का है। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए आज से तेरी, पैडमैन मूवी का है। नेक्स्ट आ रहा है आंखें भी होती हैं दिल की जुबां, हासिल मूवी का है, देख लेना कौन सा गाना है। और नेक्स्ट आ रहा है कहीं तो होगी जाने तो या जाने ना मूवी का। तो उसी तरीके की सिचुएशन है कि आपको ऐसा लग रहा है कि यार मेरे लिए कोई नहीं है, तो यहाँ पे गाना भी आ गया है, कहीं तो होगी वो, ठीक है। तो ऐसा सिचुएशन नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा होपलेस हो जाओ या बहुत ज़्यादा आपको बुरा लगे, ऐसा नहीं होने वाला है। आप जो डिज़र्व करते हो आपको उससे बेहतर ही मिलेगा, ठीक है। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.